ये देश बेगाना है ये देश बिराना है नहीं देर लगेगी अब छोड़ के जाना है नहीं देर लगेगी देर लगेगी नहीं देर लगेगी सब छोड़ के जाना है सब छोड़ के जाना है नहीं देर लगेगी चलता है चलता है उठा कर सिल करता है मन मानी चलता है उठा कर सिल करता है मन मानी ये सिर जुक जाना है नहीं देर लगेगी सब छोड़ के जाना है नहीं देर लगेगी ये देश ये देश बिराना है सोना चला गया कहना चला गया डॉलर चले गए उसके लिए हम डिप्रेस हो जाएं रोएं लेकिन उस घर में जाने को न मिलेगी कार तुझे पैदल ही जाना है नहीं देर लगेगी नहीं देर लगेगी सब छोड़ के जाना है नहीं देर लगेगी नहीं देर लगेगी नहीं देर लगेगी माता जी ने बहुत समझाया बेटा हयक ग्रीव को कहा देख जो आता है आया है सो जाएगा राजा रंक फकीर एक सिंगहासन चड़ चला एक बांधा जात जंजीर एक मातमा कहते हैं कि देखो भई जब मरना है जब जाना है तो ऐसा मत करो कि ज़्यादा बोज मत बढ़ाओ हम लोग करते हैं ये मेरा तो ये मेरा तो ये मेरा तो ये मेरा और जब जाना पड़ता है सब को छोड़के तो फिर मुश्किल हो जाता है जाना क्योंकि लेके तो जाने ही सकते यहां का एक नियम यही नियम है कि यहां आओ और यहां जितना चाहो खाओ जितना चाहो संसार के सुख भोगो बढ़िया से बढ़िया पहनो बढ़िया से बढ़िया अगर आपको आगे के लिए कुछ चाहिए तो दे दो दूसरों को नहीं चाहिए तो मत दो लेकिन यहां से लेकर नहीं जा सकते इसलिए हमारे एक महत्मा ने लिखा उर्दों में बराए नाम भी अपना ना कुछ बाकी निशां रखना ना तन रखना ना दिल रखना ना जी रखना ना जां रखना बहुत मजबूत घर है आकवत कादार दुनिया से उठा लेना यहां से अपनी दौलत और वहां रखना दुनिया वाले क्या मदद करेंगे जब मौत आएगी तो सब बिचारे रोते रहेंगे आँखों में आशो भरके क्या करेंगे कुछ नहीं करेंगे कोई हल्प नहीं कर सकते डाक्टर बुला लाएंगे पैसा खर्ज करके दवाई ले आएंगे लेकिन उस समय उन हकीमों को कहो यह बोल कर जो करते थे दाबा किताबें खोल कर लुक्मान लुक्मान हकीम था लुक्मान हकीम की कोई दवाई खाली नहीं गई कोई लेकिन वो कह जाएगी बिनमहूरत के उठाली जाएगी जब तेरी डोली निकाली जाएगी बिनमहूरत के उठाली जाएगी जब तेरी डोली निकाली जाएगी बिनमहूरत के उठाली जाएगी जरसिकंदर का यहीं पर रह गया मरते दम लुकमान भी ये कह गया ये घड़ी हर गिजन टाली जाएगी जब तेरी डोली निकाली जाएगी बिनमहूरत के उठाली जाएगी महत्मा का रूपक देखिए क्या उधारन देते हैं क्यों गुलों पर एबुल गुल होती निशार पीछे माली खड़ा है हो हो शियार मार कर गोली गिराली जाएगी मार कर गोली गिराली जाएगी जब तेरी डोली निकाली जाएगी बिनमहूरत के उठाली जाएगी उन हकीमों को कहोयों बोलकर उन हकीमों को कहोयों बोलकर जो करते थे दाबा किताबे खोल कर जो करते थे दाबा किताबे खोल कर ये दवा फरकेज न खाली जाएगी ये दवा हर गिजन खाली जाएगी जब तेरी डोली निकाली जाएगी बिन महूरत के उठाली जाएगी बिन महूरत के उठाली जाएगी जब तेरी डोली सांचे दरबार की जय तो कहते हैं यह हायक गृव की कथा सुनाते हैं यह हायक गृव की कथा हमें क्यों सुनाते हैं देभी भागोत में हायक गृव मने घोड़े काशिर हम भी तो घोड़े कासिर लगा के दोड़ते हैं हम लोगों को भी और हम भी तो हमें आसुरों की कथा क् एक राक्षास बैठा हुआ है, हम भी तो सोचते हैं हम मरें नहीं, सारी उमर गवालाई तू जिंदड़िये कुछ न जहान विच खटिया, मात्मा कहते हैं, लेकिन ना रहा बच्पन, ना रही जवानी, ना रही वो रृतमस्तानी, और कहते हैं, आया बुढ़ापा जो जानदा नहीं, हर चाल चला लई तू, जिंदड़िये, कुछ न जहान विच्चों खटिया, कौन चाहता है बुढ़ा होना, आप लोगों को एक सुचना है, सबेरे हमारे यहां, हर रभी वार को, सबेरे चार बजे कम से कम, आज भी 45 लोग आये थे, इस मंदे में, सबेरे चार बजे, संडे को, और वो योगा भ्यास होता है, यहां पर मेडिटेशन होता है, और बाहर वो खोब योगा भ्यास करते हैं, खोब हंसते हैं, चार बजे से लेकर, और साथ बजे तक, तीन गंटे, चार बजे से कुछ म्यूजिक होता है, पांच बजे से फिर यहां पर कुछ एक्सरसाइज होती है, फिर मेडिटेशन होता है, बड़ अच्छा है, तो हम लोग खूब सोचते हैं कि अच्छी बात है, कि अपने बुढ़ापे को हम दूर भगाएं, जमानी को रखें, जितना हो सके प्राणायां करें, योगा भ्यास करें, फ्रेश एयर लें, मुझे बड़ अच्छा लगा कि सबेरे चार बजे, पांच बजे तो सब लोग आ जाते हैं, संसार बजे से आने सुरू हो जाते हैं, एक एक दो दो लोग आते हैं, पांच बजे तक हम से खम, आज मैंने देखा 45 लोग थे, तो अच्छी बात है, करना चाहिए, लेकिन फिर भी अंततो अगत्वा तैयारी भी करनी चाहिए, अपना गठरी बांधनी चाहिए, समान जोड़ना चाहिए, क्या-क्या ले जाना है, क्या-क्या जैसे हम लोगों को पैकिंग करनी होती है, क्या-क्या छोड़ना है, क्या-क्या ले जाना है, तो संसार एक महात्मा कहते थे, कि जब flight होती है तो सबेरे कई बार morning में 6 बजे flight होती है तो 3 बजे क्योंकि 2 घंटे पहले जाना है security के लिए तो फिर उठना पड़ता है बोले 6 बजे की flight है तो कम से कम 3 बजे उठना है तो 10 बजे सोते हैं तो 3 बजे उठना है लेकि 6 बार आख खुलती है तीन तो नहीं बजगे क्या बार बार उठते हैं बार बार गड़ी देखते हैं कितने बजगे कि अभी तो 11 बजे अभी तो 1.5 बजा है अभी तो 2 बजा है तो बोले जब कहीं flight फकड़नी होती है कहीं 2-4 अजार किलोमेटर जाने के लिए तब इतना हम लोगों को चिंता होती है लेकिन इतनी लंबी यात्रा पर जाना है जहां से कभी लोट कर आने का पता ही नहीं कि लोट के आना होगा कि नहीं आना होगा आना होगा तो इस रूप में आना होगा इतनी लंबी आत्रा के लिए हमें कोई चिंताई नहीं है तो ये कथाएं इसलिए सुनाई जाती है कि हम थोड़ी सी तैयारी करें हायक ग्रीव को माता जी ने बहुत समझाया लेकिन नहीं मैं तो चाहता हूं मैं मरूं नहीं माता जी ने का मरना तो सब को पढ़ता है लेकिन मैं तुझे वरदान देती हूं कुछ और वरदान मांग ले शर्त लगा ले कोई कि हाँ माता जी अगर मैं मरूं तो मेरे जैसा ही कोई मुझे बारने वाला हो मेरे जैसा माने उसको भी गोड़े का सिर हो तो दुरुगा माता ने ये कथा सुनाई कि जब मैंने उसको मैंने कथा थास तो मैंने इसको बरदान दे दिया कि तुझे जो मारेगा उसको गोड़े कासिर होगा इसलिए लक्ष्मी जी ने विश्नु भगवान को शाप दिया था विष्णु जी लक्ष्मी जी के मुख को देखकर हसने लगे थे तो लक्ष्मी जी को गुष्सा आ गया था कभी भी किसी को देखकर हसना नहीं पत्नी को भी देखकर हसना नहीं क्योंकि कहीं उसको गुष्सा आ जाए वो कुछ बोल दे लक्ष्मी जी ने बोल दिया और लक्ष्मी जी का बोला हुआ सच्छ हो गया तुम मुझे देखकर हसते हो तुमारा ये सिर कटकर गिर जाए और वो गिर गया इसलिए तर नारियस्तु पुझ्यनते रमंते तत्र देवता दुभागवत की कता है कभी भी खास करिस्तुरियों का आपमान नहीं करना चाहिए मा बेटी बेहन जो भी हो उनका आदर हो पत्नी का भी आदर होना चाहिए अवश्य ही तो उसको इसलिए यहाँ लक्ष्मी जी ने जो कुछ लेकिन दूसरा पक्ष्मी बताते हैं कि लक्ष्मी जी ने जो शाप दिया था अच्छाही हुआ क्योंकि वहाँ फिर विष्णु भगवान का सिर जो कट गया था विष्णु भगवान के सिर को उनको फिर गोडे का सिर ब्रह्मा जी ने जोड़ा मैंने उस द्यत्य को तो वरदान दे दिया कि तुम आनंद पूरवक राज्य करो और निश्चित रहो तुम्हे कोई न देवता मारेगा न तुम्हे कोई देत्य मारेगा और तुम्हे जब भी कोई मारेगा तुम को उसको गोड़े का सिर होगा उसने कहे तो होई नहीं सकता है उसने अपनी बुद्धिय से सोचा था कहां गोड़े के सिर वाला कोई मुझे मारने आएगा लेकिन जो जैसी भवितब्विता तैसी हो तो सहाए आप तहां नहीं जा सके ताहि तहां ले जाए हम लोग बहुत चालाकी करते हैं लेकिन भगवान चालाक के लिए बहुत चालाक है भगवान को हम कितनी भी चालाकी करेंगे तो हमें फिर वो हमारी मौत जैसे भी आनी है वैसे आनी है